स्वागत आपको मारकर सत्य यूटूब चैलेग में आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Dead Cat Bounce Chart Pattern क्या होता है और इसका जो दो पार्ट है Dead Cat Bounce Pattern और Inverted Dead Cat Bounce Pattern इसका कंसेप्ट को समझेंगे फिर हम चार्ट में जाएंगे और इसको किस तरह हम effectively trade कर सकते हैं वो एक trading strategy के साथ मैं आपको समझाओंगा जिस तरह मैं इसको trade करता हूँ तो वीडियो को last तक देखते रहे है आपको कुछ ना कुछ जोरूट सीखने को मिलेगा तो fast हम अलागला टाइप का चार्ट पर्टने इसका concept को समझ रहेते है तो देखिए dead cat bounce जो pattern है उसका मतलब क्या है जब कोई stock का price इस तरह sideways चलता है या फिर downtrend में चलता है फिर अचनक से ये बहुती speed से नीचे गिर जाता है अगले 2-3 दिनों में maximum of 5 trading days मान सकते हो उसी के अंदर अंदर ये बहुती नीचे आ जाता है और ये जितना नीचे गिरता है वो minimum 10% होना चाहिए और maximum 70-80% तक भी ये जा सकता है फिर क्या होता है फिर ये इतना नीचे आने के बाद और नीचे नहीं जा पाता है ये हलका bounce करता है इसी कोई dead cat bounce चाट परन का जाता है या तो price sideways होना पड़ेगा या फिर downtrend में जाना पड़ेगा फिर next 3-4 trading session में ये बहुती speed के सथ नीचे गिर जाता है और नीचे जो गिरता है वो 10% से उपर होना चाहिए फिर जाके थोड़ा bounce करता है तो इसी कोई dead cat bounce चाट परन का जाता है इसके पास हो सकता है कि price फिर से नीचे चला जाए या फिर हो सकता है कि यह पर यह consolidate करता रहा या फिर हो सकता है यह फिर से उपर चला जाए लेकिन आमतार पर जो माना जाता है dead cat bounce start pattern में वो यह नीचे साइड चला जाएगा, ऐसा माना जाता है, मतलब इस तरह यह नीचे आया फिर बाउंस कर रहा है, फिर से यह अपना जो ट्रेंड है, मतलब जो यह नीचे गिराता इतना स्पीड में, उसी ट्रेंड को यह कांटिन्यू करेगा, ऐसा माना जाता है, तो इसको Effectively trade कर सकते हैं, तो आप यह हम example के साथ देखेंगे, और जो inverted dead cat bounce chart button है, वो इसका फुड़ा उल्टा है, जैसे यह इस तरह accelerate कर रहा है, या फिर stock का जो price है, वो आप 10 में है, फिर अचानक से अगले 2-3 trading session में यह उपर चला जाता है, बहुत ही speed के साथ, और यह जो उपर जा र थोड़ा bounce करता है, और यह जो bounce कर रहा है, यह कितना करगा, यह कोई fixed नहीं है, यह इसका middle point तक भी कर सकता है, यह जहां से यह उपर गया था, वहां तक भी यह कर सकता है, फिर जाके यह थोड़ा consolidate भी कर सकता है, या फिर नीचे भी चला जा सकता है, या फिर यहां से यह उ दो आपके सामले में चार्ट प्लोट कर लिया तो आप यहां पर देख सकते हूं प्राइज के जहाएं फिर थोड़ा यहां पर यह पर यह इना सुरूंट सुरु किया और इस जगह पर देखोगी बहुत ही शार्प नीचे आया एक दो तिन चार दिन से बहुत ही सार्प नीचे आ रहा है तो और इसका जो हाई पॉइंट है और इसका लो पॉइंट है इसका डिफरेंस हो रहा है लगवाग 14% मतलब 40% का यह गिराव वठाया है नीचे फिर जाके यह थोड़ा टेट कर सकते थे वही मैं आपको बताऊंगा तो उसके लिए मैं मुविंग अबरेज को यूज करता हूँ 10-period का simply moving average और 30-period का exponential moving average को यूज करता हूँ और इसके साथ मैं ADX का भी यूज कर लेता हूँ तो moving average को किस तरह यूज करना है कौन सा-कौन सा moving average आपको लगाना है उसके उपर में dedicated video बना चुका हूँ जिसको आप देख सकते हो आप लिंक आई बटन में आ रहा है तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हो तो इसके उपर आभी में उस moving average को और ADX को प्लोट कर लेता और यह जो yellow color का line आपको दिखाए दे रहा है यह 10 period का simply moving average और red color का 30 period का exponential moving average इसके अलाव आभी में दो और moving average का combination आपको सिखाया था उस video में आपने देखा होगा तो आपको याद होगा तो उसका combination भी आभी उसकर सकते हो और नीचे ADX में लगा लिया है तो इसको किस तरह आ sponsor moving average का नीचे है तो यह further study करेंगे कि इसमें sell किया जा सकता है या नहीं मतलब further आप जाके जो price एकसन है उसको देखेंगे इसके अलावा इस moving average का और कोई काम नहीं है तो देखिए price यहाँ पे नीचे आया फिर bounce किया और एक चीज़ आपको देखना होगा कि price कम से कम एक बा moving average है वो bounce करते बाग इसको एक बार कम से कम touch करें टाच करके उपर भी जा सकता है लेकिन ध्यान रखना कि 30 प्रोट का moment के उपर जाके close ना कर दे उसके उपर close कर दे तो आपको ignore करना है ताब और इसको एक बार touch करना होगा तो आप देखोगे इस candle में आके यह touch किया यहाँ आप कह सकते हो उसने जाके touch कर लिया इसको उपर close करे या ना करे वो जोरूरी नहीं है लेकिन इसका जो high point हो कम से करम एक बार touch करना पड़ेगा तो यहाँ पर touch कर लिया तो आपका भी price action देखना होगा तो आप यहाँ पर देखोगे कि इस side एक 10 line है तो उसी 10 line ताकि यह bounce क candle में तो नहीं क्योंकि एक indecision type क candle है तो आपको wait करना था कि इसका low के नीचे जाके जब जाएगा तो आप sell कर देना था तो आप अगर conservative trader हो तो आपको wait करना था कि next candle इसके नीचे close करेगा तो ही sell करना है और आप अगर रिक्स ले सकते थे तो इसका नीचे जब cross कर रहा है म इसका क्या काम है देखिए जब आप sell करने का decision ले रहे हो तो तब जो ADX का value होना चाहिए वो 20 के उपर होना चाहिए तो ही आप sell करना वरना इसको ignore कर देना तो आप हम inverted dead cat bounce का example को देख लेते हैं तो इस start में आप देखिए price काफी time से consolidated कर रहा था आचानक से 2-3 दिन में ही price price बहुत ऊपर चला गया फीड जाके यह bounce किया मतलब नीचे आ गया तो यही बन चुका है dead cat bounce chart pattern मतलब यह inverted dead cat bounce chart pattern अभी आपको क्या करना है अभी आपको filter reaction करना है उसी moving average को लागा किये और देखना है कि आपको अभी कब buy करना है हो सकता price यही से उपर चला जाए या फिर consolidated क चला जाए जैसे कि यह गया या फिर हो सकता है यह नीचे चला जाए लेकिन आपका जो दिमार्क में होना चाहिए कि आपको buy side के लिए date करना है क्योंकि इस dead cat bounce chart pattern का जो psychology है पीछे का वो ऐसा ही है कि जब यह उपर जाता है फिर bounce करता है तो एक बार नेक बार यह उपर चला है तो इस जगह पे उपर है लेकिन जो price action है उसको भी आपको confirmation लेना है तो यहां पर price action देख सकते हो यह जो candle है यह strong bullish candle नहीं है मतलब price तो उपर जा रहा है लेकिन फिर वहां से जो seller है उसको नीचे दब रहा है और यहां पर इतना बड़ा एक gap है तो इसी के आस पास इस त बहुत ही speed से down sloping हो गया तो इस time आपको ignore करना है तो इस तरह यह चोटा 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 candle बना के जा रहा था तो तब जो ADX था बो 20 के नीचे आ गया था इस area में तो आपको इस time ignore कर देना था फिर यहां पर जाका आप देखो गये कि एक दो तीन यह तीन candle ऊपर जान और जो moving average है slow moving average है इसका ऊपर है और ADX का value भी 20 के ऊपर था तो यहां पर आपका buy signal generate हो गया था और आप यहां पर stop loss रखके यहां पर buy कर सकते थे तो इसी तरह आप dead cat bounce को trade कर सकते हो तो यह था मेरा trading strategy तो आप इसमें थोड़ा बहुत आपने हिसाब से change करके इसको trade कर सकते और यह वीडियो आपको आच्छा लगा तो एक like करना चैनल में नए हो तो चैनल को subscribe जोग कर लेना